पश्चो लाश्ट रंपर हम लोगों ने डिस्कस किया था आइसो मेरिज्म समावयवता को डिस्कस किया था तो आइसो मेरिज्म या समावयवता क्या होती है जिसमें की दो या दो से अधिक ऐसे कंपाउंड हो जिनके मालिकुलर फार्मूला अनुसूत तो समान हो लेकिन संद्चना स्ट्रक्चर उनका डिफ्रेंड हो विन्न हो तो वो कंपाउंड क्या कहलाते है आइसो मर या समावयवी कहलाते हैं और उनके इस गुण को उनकी इस प्रापर्टी को आइसो मेरिज्म या समावयवता कहते हैं अब इसमें आगे देखते हैं हम लोग उन्हें लाश्टर पर डिसकस किया था चेन आइसो मेरिज्म ठीक है क्या डिसकस किया था चेन आइसो मेरिज्म या स्रंखला समावयवता को डिसकस किया था अब उसी में आगे हम लोग डिसकस करेंगी क्या पोजीशन आइसो मेरिज या स्थान समावी अपता एक ना पोजीशन आइसो मेरिज एक ना या इसे इंदी में कहते हैं पोजीशन आइसो मेरिज या इस्थान समावी अपता की क्या होता है जिसमें की कोई सब इस्टिटूशनल ग्रूप हो या फंक्शनल ग्रूप हो उसका इस्थान बदल जाता है तो क्या होता है इस्थान समावता होता है अब जैसे की देखें इसका इस्थान समावता का एक्जांप पे या seront कि मान आता है प्रूप होता है कि में ऑ्रूप उस्थान समावग लें जैस्थान समावतात इस्थान साह र cheaper याल और श Mark दोनों में कारवन की संख्या चार चार है लेकिन उपरवाले में क्या देखिए इसमें ऊंतू कि दूसरे कारवन से डबल बाउन लगा हुई है और इसमें पहले कारवन रखा हुए है तो इसका नाम क्या है दूसरे कारवन से लगा हुआ है डबल बॉर्ण तो यह क्या होगा टू व्यूटी तो यह क्या होगा वन व्यूटी तो यह टू व्यूटी और वन व्यूटी अब इसमें दोनों एक है दोनों हुए क्या है डोजन के स 2022 लगा है जो डबल बॉर्ण लगा हुआ है जूबंध लगा है उसकी पोजीशं उसका इस्थान बदल गया है इसलिए नो में किया है यह दूनों 3 पो स समय हुगी हैं यह सी च्रीश übers जिन पार यह दसमेरिश्व मर्या को समाव यावता तो यह स्थान समावता का अब दूसरा इसी का देखिए जैसे कि कि सी एस्ट्री अब दूसरे में देखें यहां पर कि सी एस्थ यह सीए और यहां पर लगा विया सी है अधेकए यहां पर प्लोरीन पहलेuine कारभण से लगभा और इसमें दूसरे और वा तो यहां पर chlorine की position चेंज होगी है तो यहां इसमें क्या बनना है इसका नाम क्या होगा आयो पेसिम में chlorine के लिए लोरो लिखते हैं और प्रिफिक्स में लिखते हैं तो दीन कारूं को क्या कहते हैं प्रोपेन तो यह क्या हो जाएगा वन लोरो प्रोपेन और दूसरे वाले का नाम क्या हो जाएगा इसका यह टू क्लोरो प्रोपेन ठीक है वन क्लोरो प्रोपेन टू क्लोरो प्रोपेन इसमें क्लोरीन की position चेंज हुए इस्थान बदला है तो इस प्रकार से इसमें इस्थान समरा होता है तो जैसे कि आपको ध्यान रखना है कि और decision C쉬 फसमेंथ में लिखेंगे हैं आएगा तो इसमें एक वान इने लिखा जायगाए दो क्योंकि यह उख कंप्रीजिन ही क्लोरें की position बदली हुई है पहले कार्वन से और दूसरे कार्वन से लगा हुआ है तो इसमें क्या स्थान समाहता है यह पोजीशन आइसोमेरित प्लॉरीन की पोजीशन बदल दी डबल बार्ण की पोजीशन बदल दी तो इस परकार से इसमें कौन सी समाहता है पोजीशन आइसोमेरित अब इसकी बाद अ कि यह तो है को जिसन इस्ते देगा अब दूसरा इसमेरिद देखते हैं कि क्यों सब्सक्राइब ग्रूप आई समय इसमेरिद इसमें लगा एक रूगे मिरी और पॉक्स को क्लियात्मक समू समय उता या क्लियात्मक समा तो इसमें क्लियात्मक समू बदद जाएनगे जो सैंड़ी लगे होते हैं वो चेंग हो जाएंगे तो यह फंक्षिनल ग्रूप आई सुमेरिस भूगत है तो इसमें अब इसमें मालीकुलर फामूला अनसूत्र सवान होगा और संरचना बिन्न भिन्न होगी लेकिन संरचना में भिन्नता या इस्ट्रक्चर में जो डिफ्रेंस होगा वो किसके कारण का तो फंक्षिनल ग्रूप बदर लिए ठाथ है अब इसमें एक्जाम्टिल देखते हो जैसे की पहला एक्जाम्टिल आ सी टू एच पाइफ फाइब को एच है और च 3 ओ ट्री अब इसमें देखिए, लेकिन इसमें क्या है? और इसमें यह अक्सीजन शहा है, यह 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 एथा तो यह क्या हो जाएगा? और यह क्या हो जाएगा कि इथर में ऑक्सी लगाते हैं तो यह क्या नाम हो जाएगा मेथोक्सी मेथेन तो इस प्रकारण से दोनों कमें नमबर आप कारवन हाइड्रोजन और आक्सीजन सेंग तो इसमें क्या है फंक्सिनल ग्रूप आईसो मेरीज़ मेरीज़ त्रिया प्रूप समा अब इसी प्रकार से इसमें एक दूसरा जांपिल जगते हैं दूसरे जांपिल में देखें कि सीटू एज़ फाइव सी एच और यह क्या है यह क्या होगा इसमें प्रोपें इसमें क्या लगाते हैं अल लगाया जाते हैं और इसमें कारण कितने तीन है तो इसको आपे से में नाम क्या हो जाएगा प्रोपे नल अब इसी का दूसरा आइसोमर लिखते हैं कि सी अस्त्री सी ओ सी अस्त्री अब इसमें देखी कारण तीन है इसमें भी देखी कारण तीन है इसमें लगा है कि टोन आप यहां पर तीन कारण के प्रोपे नन और इसका नाम कि टोन में क्या लग जाता है इसके रूपे और ओन लगता है तो इसका नाम क्या हो जाएगां कारवां तीन कारण को क्या कहें के हुआ है और काउंटिंग करने पर पिटों दूसरे नुमर पर लगा गया तो यहां पर टू प्रोपेनों हो जाएगा तो इस प्रकार से इसमें देखें फंक्शनल ग्रूप आइसो मेरे यह फंक्शनल आइसो मेरे यह तो क्रियात्मक समावता हमें पिर्यात्मास्पीश बदल जटा है तो यहां पर आपको दो एक जाम्पी याद रखने हैं कौन कौन से यह तो एल्कॉल का एथर से होता है समद्ज है अल्कॉल का इथर से एल्कॉल और एथर एक दूसरे के क्या होती है आइसोमर या समायोवी होते हैं और इसे परकार से एल्डिहाइड और कीटोन एक दूसरे क्या क्या होते हैं समायोवी होते हैं लेकिन कौन से समायोवता होती है फंक्शनल गूरूप आइसोमेरिज तो फंक्शनल गूरूप आइसोमेरिज में कौन किसके साथ समायोवी होगा यह आपको याद रखना पड़ेगा इसमें यहां पर ध्यान देना है कि एल्डियाइड और कीटों यह दोनों क्या होते हैं कार्बोनिल गुर्प की कंपाउंट सकती है मैं कौन कौन से लड़ेड और कीटों इनहीं ने आइसोमेरीज्म होता है समाया होता हुँ तो यहां पर पोजीशन आइसोमेरिंद यह स्थान समाया होता हूं इंद्वर बॉंड ट्रिपेल बॉंड एल्डीहाइट एल कोई चीशन लगी ऋ क्टेंगा डबल बॉंड ट्रिपेल बॉंड आम लिक्षांट एल्पील बाहरा ओड खाल न्युक्ज THEर किसी विन बदत जायिए तो मतलब रिजापन कारता है किए आप रिए2 ने ये Wars यह सु त जैसे डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड लोरी ब्रोमीर आयोडी ठीक है या इसी में वो एच है सी अचो में यह किसी का भी इस्थान बदल जाए पोजीशन चेंज हो जाए ठीक है ना और माली कूलर फामुला तो स्यम रहना चाहएं और इस टेक्टर समय जो होती है उसे हमаже इस्थान और में में इस्थान आई कर तो इलेकिन आपको आपको यह याद रखना होगा कि कौन सो कौन सा functional group एक दूसरे के isomer भूशक्ते हैं सकते हैं तो उसमें आपको यह याद रखना होगा ऐलखोवल और इसे प्रकार से एल्डिहएड और की तुम लोगों ने आज कुझ घून-कॉन से प्रूजिशन आईस्थान 되고 function इस महां लावे सम्था तो उता है या को ऊदारल के दारा ही समझना मदर और सभी की डिपनीशन लगब एक झ्ति कि डिपनीशन सभी के एक दिश्यों कि मालिकुलर फार्मूला सेम होना चाहिए इस्टेक्चर डिफरेंट होना चाहिए और जो इस्टेक्चर में डिफरेंश आएगा वो किसके कारण आएगा कार्वन की चेंड के कारण या functional group की position चेंज होने के कारण या functional group चेंज होने के कारण तो जो structure या संदचना में बदला हुआता है वो किस कारण से आता बस ये द्यान रखे इसी क्यादार पर हम बता सकते हैं कि इसी भी compound में जो दिये गए उनमें कौन सा isomeris में या कौन सी समा भी आउता है तो next time पर इसी के आगे हम लोग डिस्मस करेंगे Thank you